श्री कृष्ण। भगवान श्री कृष्ण की कृपा हमारे सभी मित्रों पर बनी रहे, यही हमारी मंगल कामना है। तो गीता की ये पाँच बातें दिलाती है हर क्षेत्र में सफलता। श्रीमद् भगवत गीता में भगवान कृष्ण के उन उपदेशों का वर्णन है जो उन्होंने महाभारत युद्ध के दौरान अर्जुन को दिया था। गीता में 18 अध्याय और 700 श्लोक हैं, जिनमें धर्म के मार्ग का अनुसरण करते हुए सत, सत्कर्म करने की शिक्षा दी गई है। जीवन की प्रत्येक समस्याओं का हल गीता में मिलता है। माना जाता है कि गीता के बातों का अनुसरण करने से जीवन बदल जाता है और व्यक्ति को हर काम में सफलता मिलती है। तो आइए आज आपको बताते हैं श्रीमद् भगवत गीता की उन पाँच बातों के बारे में जिन्हें अपनाकर कोई भी विजय प्राप्त कर सकता है। गीता के अनुसार व्यक्ति को अपने क्रोध पर नियंत्रण रखना चाहिए। क्रोध आने पर व्यक्ति खुद पर नियंत्रण खो बैठता है और आवेश में आकर गलत काम कर बैठता है। क्रोध में लिए गए निर्णय अक्सर गलत होते हैं, जिससे व्यक्ति आगे चलकर पछताता है। इसलिए क्रोध आने पर खुद को शांत करने का प्रयास करना चाहिए। श्रीमद् भगवद गीता के अनुसार प्रत्येक मनुष्य को आत्म मंथन ज़रूर करना चाहिए। आत्मज्ञान के ज़रिए ही व्यक्ति को अपने गुण और अवगुण के बारे में पता चलता है। आत्ममंथन व्यक्ति को सही गलत का निर्णय करने में मदद करता है, इसलिए कुछ समय अकेले में बैठकर आत्ममंथन ज़रूर करना चाहिए। श्री कृष्ण के अनुसार व्यक्ति को स्वयं का आकलन करना भी बेहद आवश्यक है। जब तक आप खुद को नहीं समझेंगे, तब तक आप स्वयं से जुड़ा कोई भी फैसला मजबूती के साथ नहीं कर सकेंगे। जब मनुष्य अपने गुणों और कमियों को जान लेता है तो वह अपने व्यक्तित्व का निर्माण सही ढंग से कर पाता है। गीता के अनुसार हर व्यक्ति को अपने मन पर नियंत्रण रखना चाहिए। मन बहुत चंचल होता है और यही हमारे दुखों का कारण बनता है। जो व्यक्ति अपने मन पर काबू पा लेता है, वो सफलता की राह पर चल पड़ता है। ऐसा व्यक्ति सिर्फ़ अपने कर्म पर केंद्रित रहता है और लक्ष्य को आसानी से हासिल कर लेता है। भगवान श्री कृष्ण के अनुसार मनुष्य को उसके कर्मों के अनुरूप ही फल मिलता है, इसलिए परिणाम के बारे में सोचे बिना व्यक्ति को सिर्फ़ अपने कर्म पर ध्यान देना चाहिए। तो बोलिए जय श्री कृष्ण, जय श्री कृष्ण।